नमस्कार, Bornlife Artificial Limb Center में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं Shambhu Kumar Yadav, prosthetic orthotic consultant. आज जो है बिलो नीस की कॉस्मेटिक कवरिंग कैसे होनी चाहिए और आपकी जो दूसरे पाँव की जो एस्थेटिक लुक है उससे कितना मैच होता है, इससे संबंधित जानकारियाँ लेकर के आया हूँ कि आपको ये ना फील हो कि हम किस प्रकार का हमारा पैर दिखने में लगेगा, राइट। तो कैसा दिखेगा और उस पर क्या-क्या कलर ऑप्शंस हो सकते हैं और किस प्रकार हमारा, जब से हम हाफ पैंट पहन करके निकलते हैं या हम कोई भी मान लीजिए कोई फीमेल्स हैं स्कर्ट पहनती हैं तो उनके नीचे जो है दोनों पैर की जो सिमेट्री है और कलर है वो किस प्रकार दिखेगा, वो सारी जानकारियाँ आप इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त करेंगे। अब हम आते हैं कि सबसे पहले जो कॉस्मेटिक कवरिंग होती है तो वह किस प्रकार दिखता है। अभी जो है कॉस्मेटिक कवरिंग इस प्रकार की आती थी जो कि आपके कलर से तो नहीं मैच होती थी, लेकिन आपके दूसरे पाँव की मोटाई के हिसाब से ये इस तरह से आफ्टर कवरिंग जो है दिखता है। लेकिन अभी तक जो भी आर्टिफिशियल लिम्ब डिजाइन होता है उसमें आपने देखा होगा कि आपके पैर की दूसरे जो नॉर्मल पैर है उसकी मोटाई के हिसाब से, पैर की गोलाई के हिसाब से फोम कवरिंग कर दी जाती है। लेकिन अभी जो हमने टेक्नोलॉजी आपके लिए लाए हैं वो आपके स्किन टोन से बिल्कुल मिलता जुलता, और आप कोई भी ड्रेसिंग सेंस करते हैं तो आपको कोई भी आदमी artificialleg दोनों पंजे जो हैं दोनों बराबर दिखेंगे कलर वाइज, और साथ साथ जो है आपकी जो लेग है वो बिल्कुल इनविजिबल दिखाई देंगे। तो उसके लिए जो है हमने जो सिलिकॉन का एक आपकी कवरिंग बनाई है उसका नाम है स्किनर्जी। ये जो है आपको इस प्रकार दिखेंगे, आप देख पा रहे होंगे कैमरा में, ये आपके स्किन टोन के हिसाब से आपकी जो भी है स्किन में जितने भी आपकी लाइनिंग बनी हुई है आप देख पा रहे होंगे बड़े गौर से। इसे देखिए, इसको देखिए आप गौर से, जैसा आपका स्किन है, नेल्स है, ये सारे कुछ आपको दिखेंगे। आपके पैर के घुटने तक की लंबाई को हमने ये डिजाइन कर दिया है। बहुत ही नेचुरल शेप है और देखने में एकदम बिल्कुल आप अगर इस सॉक्स को डालेंगे तो एकदम बिल्कुल ही नेचुरल दिखेगा। आपको किसी भी तरह की अंतर जो दोनों प्रोस्थेटिक लेग्स हैं और नॉर्मल लेग हैं उसमें किसी भी प्रकार का ज़्यादा अंतर आपको नहीं दिख पाएगा। तो इससे आप ये देख पाएंगे, ये देखिए पीछे भी आप देख सकते हैं कि इस तरह से ये जो है तलवे में अगर कोई आदमी इसको पहन करके लेटा हुआ है तो बिल्कुल ही नॉर्मल दिखेगा और ये जो है आपके स्किन बिल्कुल ही मिलता जुलता रहेगा। अब इसकी जो है हम जैसे नॉर्मल artificiallumbs डिजाइन कर लेते हैं, फिर उसके ऊपर जो है हम इसका कवरिंग कर देते हैं और ये हमारे पास जो है मल्टीपल कलर में अवेलेबल है। आपके लिए जो भी आपका एक मिलता जुलता कलर है और कस्टमाइजेशन फैसिलिटीज़ भी है, अगर आप चाहें तो आप कस्टमाइज भी करा सकते हैं अपने कलर के हिसाब से। हमारे यहाँ दोनों ही फैसिलिटीज़ हैं, एक तो स्टैंडर्ड कलर है, दूसरा जो है कस्टमाइजेशन फैसिलिटीज़ है। अब हम आते हैं कि कितने कलर ऑप्शंस हैं इसमें। ये देख पा रहे होंगे कि हमारे पास जो है अलग-अलग मल्टीपल कलर ऑप्शंस हैं, अलग-अलग प्रकार के। ये आप देख पा रहे होंगे कि इसमें जो है मल्टीपल कलर ऑप्शंस हैं। आप इतने कलर ऑप्शंस में से कोई भी जो आपकी कलर की ऑप्शंस हैं वो आप इसमें से चूज कर सकते हैं और अपने लेग को अपनी कलर के हिसाब से डिज़ाइन करा सकते हैं, जो कि एकदम बिल्कुल नॉर्मल स्किन जैसे कोई आदमी टच भी करता है तो ये एकदम स्किन फीलिंग आपको देगा। और ये बहुत ही अच्छा एक एस्थेटिक्स देते हैं, जो कि आपके बाहरी वातावरण में जब आप घूमते हैं तो आपको ऐसा फील नहीं होता कि मैं दूसरे आदमी ये ना सोचें कि artificiallumbs लगा रखा है। तो आप मोबिलिटी वाइज तो गेन कर लेते हैं, लेकिन एस्थेटिकली आपको कहीं ना कहीं हाइड करके रखना होता है। एस्थेटिकली उस चीज़ को हाइड करने से बचने के लिए आप हमेशा ड्रेसिंग सेंस को कवर करके रखते हैं। तो ड्रेसिंग सेंस से लेग को कवर करने की अब कोई आवश्यकता नहीं है। आप मान लीजिए हाफ पैंट पहनना चाहते हैं तो हाफ पैंट में भी जा सकते हैं, स्कर्ट पहनना चाहते हैं स्कर्ट भी पहन सकते हैं, और भी जो भी कि आप ड्रेसिंग सेंस है आप अपना ड्रेसिंग सेंस बेटर कर सकते हैं। इसको लगा करके कोई भी पार्टी शार्टी में आपको जाना हो तो बिल्कुल नेचुरल फीलिंग होगी, इवन ओपन आप घूम भी सकते हैं इसको डाल करके। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी तो हमारे यूट्यूब वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। और साथ-साथ जो है हम उम्मीद करते हैं कि नेक्स्ट वीडियो में जब मिलें तो आपकी और भी जानकारी को आप तक नेक्स्ट लेवल की जानकारी आपको शेयर करें, जिससे कि आप लोगों की जो लिमिटेशंस हैं वो कम से कम हो सके। हमारी जो यूट्यूब चैनल का उद्देश्य है आपकी लिमिटेशंस को धीरे-धीरे मिनिमाइज करना, जिससे कि आप जो है नेक्स्ट लेवल की चीज़ें अचीव कर सकें। Thank you, धन्यवाद।